हलो माइडियर फ्रेंड सेवी डिफेंस कारियर में आपका बहुत दोज स्वागत है फ्रेंड्स आज हम लोग बात करने वाले हैं कि AISL जो है हमारी 120 टेक की कब आएगी और उसमें कितने मार्क्स PSL से बढ़ने वाले हैं क्योंकि फ्रेंड्स जो हमारे फ्रेंड्स का सेलेक्सल PSL लेस्ट में हुआ है वह इस बात से परसान है कि जो AISL है उसमें कितने मार्क्स बढ़ने वाले हैं या कितने मार्क्स पहले बढ़ते थे तो उसे पहले में बता दू कि आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो आपर में चनल में 39 सो बच्चों का सेलेक्सल हए इस वीडियो में फ्रेंट समकर लोग Bir we will अगले वीडियो में वा इकर्व की बात करेंगे फ्रेंट सेटिंग और अगली वीडियो में वाइग्रू की बात करेंगे और पहले हम लोग जैसे देख चुके हैं पहले के इंटेक्स में की जो AISL है वो पॉइंट 5 से लेकर 1 मार्क्स तक इंक्रीज होती है क्योंकि फ्रेंट्स जो आपकी ज्यानिंग है वो वाकेंसीज पर निर्वर करती हैं इसलिए जो AISL है उसमें कुछ मार्क्स नहीं फ्रेंट्स पॉइंट में से लेकर और 1 मार्क्स तक इंक्रीज होती थी लेकिन जैसा फ्रेंट्स पिछली बार देखा गया कि जो स्टेंडबाई में भी फ्रेंट्स थे उनका भी सलेक्शन हो गया था फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आपका जो सलेक्शन है जो PSL लिस्ट आई है वो वाकेंसीज पर निर्वर करती है अगर वाकेंसीज ज्यादा होग प्रेंट्स तो सभी का सलेक्शन हो जाएगा और जैसा देखने को आ रहा है फ्रेंट्स कि जैसे इस बार पीर्सल में नंबर आफ मतलब यो क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या जैसे बढ़ी है चार सो से पान सो के प्रोक्स और जो जीरो टू अवलिक ट्वेंटी ट्वेंटी की जो फेस टू के लिए साट लिस्ट हुए है उसमें जैसा आप लोग देख रहा है कि सोरह हजार से लेकर सत्रह हजार के बीच में फ्रेंट्स केंडिडेट सोट लिस्ट हुए हैं इससे यह निश्चेत रूप से पता चल रहा है कि वेकेंसी आपकी जो हैं इनक्रीज होई हैं तो फ्रेंट्स मैं आपको बस यही पताना चाहता हूँ कि अगर आप लास्ट में पीसल लिस्ट में लास्ट में भी हो तो आपको कुई चिंता करने के अब सकता नहीं है आप बस अपने जोईनिंग लेटर का वेट कीजिए और फ्रेंट्स यह भी बता दू कुश इस बात स वो 10 December को आने वाली है और अगर उसमें आपका नाम है तो आपकी ज्वाइनिंग फिक्स है तो आपको कोई पारसान होने की बात नहीं है आप उसमें अगर आपका नाम है या यसल में तो आपका उसका प्रिंट आउट लेकर भी जा सकते हैं जैसा कि अबleep जानते हैं कि आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है बाई पोस्ट आता है और बाई पोस्ट आणे में आपका कहीं भी जैसे पोश्ट मैन के द्वारा या कहीं भी उसको हो सकता है कि आप तक न पहुंच भाए आप AISL की पोटो कापी मतलब लेकर भी जा सकते है आपको कोई भी परसान होने की बात नहीं है और आपका फ्रेंट्स अब फिर से पता देता हूँ कि आपका रैंक अगर लाश्ट में भी हो तो भी आपको जो परसान होने की कोई आवस सकता नहीं है फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स कैसी लगी आपको वीडियो जरूर बताईएगा थाईचू और फ्रेंट्स आप हमारे चनल एवी डिफेंस कारीर को जरूर सब्सक्राइब कर लेजिएगा धन्यवाद